जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Nuforce 150 Tablet का उपयोग मुंह, गले, योनि और शरीर के अन्य हिस्सों जैसे कि नाखूनों और पैर की उंगलियों के फंगल इन्फेक्शन के इलाज में किया जाता है। यह कवक कोशिका झिल्ली को नष्ट करके कवक को मारता है, जिससे कवक का विकास रुक जाता है। Nuforce 150 Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लिया जाना चाहिए। इसे साबुत निगलना चाहिए और भोजन के साथ और भोजन के बिना लिया जा सकता है। Dose और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेगा कि किस कंडीशन के लिए आपका इलाज किया जा रहा है। कभी-कभी यह इस्तेमाल और इस्तेमाल न करने के चक्रों में होगा। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए दवा को सटीक अंतरालों के बाद लें तथा प्रिस्क्रिप्शन पूरा होने तक इसे लेते रहें, भले ही आपके लक्षण कुछ दिनों के बाद सही हो जाएं। अगर आप इलाज को समय से पहले रोकते हैं तो इन्फेक्शन वापस आ सकता है और अगर आप खुराक लेना भूल गए हैं तो आप अपने इलाज के जोखिम को बढ़ा सकते हैं, जो आगे के उपचार के लिए प्रतिरोधक हैं। अगर आपका संक्रमण ठीक नहीं होता है या स्थिति और ख़राब हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसे लेने के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद तक एंटासिड से इलाज लेने से बचें। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में पेट में दर्द, सिर दर्द और मिचली आना शामिल हैं। आप इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से पूछ सकते हैं। दवा लेना बंद कर दें और यदि आपको एलर्जिक रिएक्शन के लक्षण जैसे दाने, होंठ, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या, चक्कर आना और मिचली आना महसूस हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। यदि आप प्रेग्नेंट हैं तो डॉक्टर की सलाह के बिना Nuforce 150 Tablet न लें। यदि आपको हार्ट फेलियर, कमजोर इम्यून सिस्टम, HIV, AIDS सहित किडनी या लिवर की समस्या जैसे कि त्वचा पीला पड़ना, पीलिया रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। हो सकता है यह दवा आपके लिए उचित न हो। यदि आपका इलाज एक महीने से अधिक समय से चल रहा है तो आपका डॉक्टर आपके लीवर के कार्य की निगरानी कर सकता है। इस दवा से आपको चक्कर आ सकता है, इसलिए जब तक यह सुरक्षित न हो तब तक गाड़ी या मशीनों को न चलाएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।